Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 14 की एक्सरसाइज 14.4 के क्वेश्चन नंबर 20 और 21 को सोल्व करेंगे। तो इस पूरी एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस हमें गिवन है स्टूडेंट्स, उनमें मैथमेटिकल स्टेटमेंट हमें गिवन है, एक एलएचएस गिवन है, एक आरएचएस गिवन है और उसमें कुछ एरर्स है, कुछ गलतियाँ हैं और हमें उन्हें करेक्ट करके दिखाना है। तो क्वेश्चन नंबर 20 में देखते हैं क्या कहा गया है। 4x plus five divided by four x is equal to five. हमें कहा गया है कि अगर हम इसको सोल्व करें इस साइड को 4x plus five divided by four x को, तो आंसर आना चाहिए 5। अब हम चेक करते हैं क्या इसको सोल्व करके 5 आता है या नहीं। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड पिक करी 4x plus five divided by four x. अब हम इसको सोल्व करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो 4x है ये इस पूरे न्यूमरेटर के नीचे है, यानी ये 4x इस 4x के नीचे भी है और इस 5 के नीचे भी है। तो अगर हम एक साथ इस न्यूमरेटर को डिवाइड करना चाहे इस 4x से तो डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर ये 4x इस 4x से डिवाइड सीधे सीधे इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ये 4x plus five के साथ है। अगर ये 4x अकेला होता या किसी के साथ मल्टीप्लाई हो रहा होता तब ये 4x 4x से कट जाता, लेकिन यहाँ 5 के साथ ये ऐड हो रहा है, प्लस हो रहा है, तो यहाँ हम 4x को 4x से सीधे डिवाइड नहीं कर सकते। हम क्या करेंगे, देखिए ये 4x इन दोनों के नीचे है, 4x के नीचे भी और 5 के नीचे भी, तो हम इनको सेपरेट करके लिखते हैं। सबसे पहले हमने पहला टर्म उठाया, ये 4x, ये 4x इसके भी नीचे है तो नीचे रखा है इसके, फिर ये प्लस फाइव, प्लस फाइव रखा, ये 4x इसके भी नीचे है क्योंकि ये दोनों के नीचे था तो प्लस फाइव के नीचे भी ये 4x आ गया। अब देखिए, अब ये 4x इस 4x से कट सकता है, क्या बचा इधर से 1, ठीक है। अब देखिए 4x plus five upon four x ये as it is is equal to यहां से 1 प्लस ये फाइव अपॉन फोर एक्स, इसको तो सोल्व कर ही नहीं सकते हम, ये ना कट नहीं सकता है यहाँ पर, तो 1 plus five upon four x इसका आंसर आता है जब हम इसको सोल्व करते हैं। और हमें आंसर क्या दिया गया था 5, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट थी स्टूडेंट्स। सही स्टेटमेंट क्या रहेगी, करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट, जब हम 4x plus five को डिवाइड करेंगे 4x से तो इक्वल टू आएगा 1 plus five upon four x, जो हमने यहाँ सोल्व करके देखा है। और इनकरेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या है जो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि 4x plus five upon four x is equal to five है। सोल्व करके 5 तो आया नहीं, इसको जब सोल्व किया तो 5 नहीं आया, इसलिए ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। और ये वाला आंसर हमारा आया, इसलिए ये करेक्ट स्टेटमेंट है। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 21 सोल्व करेंगे स्टूडेंट्स।
देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में हमें गिवन है seven x plus five divided by five is equal to seven x, यानी जब हम सेवन एक्स प्लस फाइव को डिवाइड करें फाइव से तो आंसर आना चाहिए सेवन एक्स। ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमें ये साइड सोल्व करके देखनी होगी, क्या इसे सोल्व करके ये आंसर आता है या नहीं। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड पिक करी seven x plus five divided by five. अब हम इसको सोल्व करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये फाइव और ये फाइव ये आपस में कैंसिल आउट नहीं हो सकते, क्योंकि ये फाइव अकेला नहीं है, ये सेवन एक्स के साथ प्लस हो रहा है। तो हम यहां पर किस तरीके से सोल्व करेंगे, ये जो फाइव है डिनोमिनेटर वाला ये पूरे न्यूमरेटर के नीचे है, ये फाइव सेवन एक्स के नीचे भी है और ये फाइव इस फाइव के नीचे भी है, तो हम इनको सेपरेट करके लिखते हैं। ये seven x as it is divided by five, फिर ये प्लस फाइव प्लस और ये वाला फाइव एज इट इज जो यहाँ ऊपर था और डिवाइडेड बाय फाइव, यानी ये फाइव इसके नीचे भी आया और ये फाइव इसके नीचे भी आ गया। अब देखिए ये फाइव और ये फाइव अब आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्या बचेगा, वन बचेगा। ठीक है, अब जब हम seven x plus five upon five को सोल्व करते हैं तो इज इक्वल टू आंसर आता है students seven x upon five, ये एज इट इज प्लस ये वाला वन एज इट इज. ठीक है, जबकि हमें स्टेटमेंट में गिवन था कि इस लेफ्ट हैंड साइड को सोल्व करके सेवन एक्स आना चाहिए, जो गलत था, क्योंकि सही मायने में तो आंसर ये वाला आया। तो करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या होगी, seven x plus five upon को जब हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा seven x upon five plus one. और इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है जो क्वेश्चन में गिवन है, सेवन एक्स प्लस फाइव को जब हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो आंसर आता है सेवन एक्स। ये आंसर तो हमारा आया ही नहीं, हमारा आंसर तो ये वाला आया, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है और ये करेक्ट स्टेटमेंट है। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.